अलो स्टुडेंट्स बेलकम टू पी वियर स्टडी बच्चों अभी आपने हाली में कच्छा 10 के अंसी आटी गड़ित में कोश्चन नमबर टोल पढ़ा था ना पढ़ा था तो टोल नमबर तो खतम हो गया इस इक्सर साइज में टोटल सिक्स्टीन कुश्चन है हटी नमबर कुश्चन हम आपको होमवर्क दे रहे हैं जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है यह आपके लिए होमवर्क है आप इसे करिएगा बहुत आसान है सिंपल सा है और यह 12 मैंने बताई दिया है तो मैं 14 और 15 कुश्चन बताने चल रहा हूं ठीक है कलास को पूरा इंड तक देखना बीच में बिल्कुल भी छोड़के नहीं जाना ठीक है कुश्चन देखो करा एबी और सीदी केंद्र ओ और तिरिज्जाओं 21 सेंटीमीटर और साथ सेंटीमीटर वाले दो संकेंद्रिये बृत्तों के चाप हैं संकेंद्रिये का मतलब होता बिटा एक समान ठीक है जैसा कि आपको फिगर में दिया गया है यह दिक एंगल ए ओबी इक्वल 30 डिग्री है जो आपको दिख रहा है 30 डिग्री दिया है न तो छाय अंकित भाग का छेदफल ग्याद कीजिए सेड़ेट पार्ट का आपको एरिया फाइंड करनी है चलिए मैं आपको इसका इंद्रिय बृत्त का क्या है एक भाग है ठीक है इसमें दो आपको रेडियस दिख रही एक छोटा वाला सरकल का जो कटा हुआ पार्ट है यहां तक है ओसी से यह ओडी इसका साथ सेंटीमेटर लंबाई है और टोटल ओबी यह कई से ठीक है देखो हमें करना क्या है निकाल हम अगर इस पूरे-पूरे चाप या फिर बात करें पूरे-पूरे बृत्त खंड का फेट शेत्रफल निकाल लें जो इतना है पूरा लंबा वाला और उसमें से यह छोटका वाला घटा दें इसको अगर यहां पर लिखें थोड़ा ज्यादा अच्छा रहेगा थोड़ा निकालने के लिए माइनर सेग्मेंट का एरिया को सब्ट्रेग कर खेंगे किसमें से टोटल वाले इसना तो लिखिये यहां पे लिखिये यहां यहां पर और फंट connecting the pamiętyaaM लिखो दिया है कि या दिया है कोश्चन एक बार देख लीजिए इसमें क्या क्या दिया है जरत्यान से यह कच्छा 10 की मैं था यहां पर याद रखना पहला नमबर तो आप यह दिया है और क्या दिया है यह दिया है यानि कोड़ भी दिया इदर फाइड में लिख सकते हो इको फाइड में यह इतना दिया है और कुछ दिया है कि निए अब लिखिये अकार्डिंटू दा कोष्चन यानी प्रफना अनुसार को लिखोगे चायंकित भाग का छेत्रफळ बराबर यानी एरिया आफ स्देट रीजिन इक्वल बढ़े त्रिज्य खंड का छेत्रफाल माइनस कोटे त्रिज्य खंड का छेत्रफाल यानि एरिया आफ मेजर सिग्मेंट माइनस एरिया आफ माइनर सेग्मेंट ठीक है चलो देखे सेग्मेंट का एरिया क्या होता है अगर आपने इस चेप्टर का इंट्रोड़क्षन पार्ट देखा होगा तो आपको बहुत अच्छे से क्लियर होगा थीटा आप मां थिरी सिक्स्टी इंटू पाई आर स्कॉयर है ना यह आपको बताया गया था ना तो चलो बभू लेते हैं इसको मैं थोड़ा इधर बढ़ा के लिखूंगा जिसे जगा मिल सके थीटा पान थिरी सिक्स्टी और इंटू क्या होता है पाई आर स्कॉयर यहां पर आर दो जगा यूज है इसलिए इसको आर वन मान लेते हैं और दूसरे वाले को क्या मान लेंगे आर टू मान है तीस अंस आप सबको दिख रहा है वहां पर 360 ठीक है पाई का मान आप कुछ भी रख सकते हो चाहे 22 बटा साथ रख दो चाहे दसमलों वाला रख दो तो 22 बटा साथ ही रख देते हैं पहले वाले अगर हम बृत्त की त्रिज्या की बात करें तो 21 थी बड़े वाली की है न इसमें भी वही है चाहे चोटा वाला 30 खंडो चाहे बड़ा वाला एंगल दोनों में बराबर है इंटो 22 अपां सेवन इन्टू इसकी त्रिज्या साथ साथ है जीरो से 0 कट दो तीन से इसको कट दो बही या या जाएगा बारह गला जीरो से 0 कट गया या ऑगला 12 इक्दम इसमें जो जो हल हो सकता है उन्हें हम छोटा-छोटा तोड़ डालेंगे एकदम भाग-भाग में इनको हमें काम कर सकते हैं और भी इनको तोड़ सकते हैं तीन से काड़ सकते हैं कि नहीं काड़ सकते हैं इनको साथ से काड़ दो साथ तरी के कैस ठीक है इनको तीन से काड़ द तो दो दुना चार को दो से कड़ जाएका 11 उपर 11 कि यह नीचे दो कि इसमें देखो यह नीचे आप जाएगा दो से कार्ड तो च्छी आगया इसमें 11 और सेवन बच रहा नीचे छे बच रहा है देखो क्या क्या बच रहा है अब मैं उपर लिखूंगा मिटा करके आप लोग इन्हें वीडियो को रोंक करके लिख लो जल्दी से बहुत जल्दी फास्ट चलो अच्छा है मस्त है तो अब क्या करेंगे इनको हम सिर्फ और सिर्फ तरल कर लेंगे और आंसर आपके साथ यह दोड़ के आजाएगा फटाक दे अब उपर साइड में चलकर लिखेंगे यहां पर ठीक है क्लियर देखो यहां पर 11 बच रहा है यहां पर 21 बच रहा है नीचे दो बच रहा है बागु आपका यह 11 गुड़ा 21 बटे 2 माइनस इधर साइड में 11 और 7 बच रहा है 11 7 नीचे 6 बच रहा है इनको मल्टीपल करो 11 एक कम 11 हांसी लाया एक ग्यारा जुना 22 एक 23 बटा दो माइनस 11 777 बटा छे क्रास मल्टीपल कर लीजिए और घटा लीजिए क्रास मल्टीपल करके आप घटा होगे तो कितना हो जाएगा इतना हो जाएगा भाई ये LCM ले लो बाबू LCM 2 9 का क्या हो जाएगा 6 हो जाएगा जब 2 से 6 में भाग करोगे तो 3 आएगा और 3 का इसमें गुड़ा कर दोगे 3 का इसमें क्या करोगे बटा मल्टीपल कर दोगे भिन हल करना आप जानते हो तो 3 एकम 3 3 का 9 3 दुना 6 माइनस LCM नीचे लिख दो बड़ा वाल अच्छे 6 से जब 6 में भाग करोगे तो एक आएगा एक का इसमें मल्टीपल वही आएगा ठीक है ना बबुआ तो ये 308 आज जाएगा बटा च्छे देख लो क्यों सही जा रहा है क्या नहीं कोगे नहीं का है को नहीं देखो एक चीज इसमें से घटेगा 616 आएगा इसको सब्ट्रेक करो कितना आएगा 616 इतना आएगा बाबु 616 आएगा अब इसे दो से खाटेंगे तब ये 308 बटा 3 आएगा सेंटीमेटर स्कॉयर ये क्या होगे आंसर होगे ठीक है इसमें किसी को कोई डाउट तो बताओ ने संकोज अधिक्छा सर्मा अनुपम कीरन मौर्या सबका कमेंट आ रहा है मुझे दिख रहा है सारे बच्चे जूड़े हैं टेंसन मत लीजिए कमेंट पर मत ध्यान दीजिए सिर्फ पढ़ाई प ध्यान दीजिए तो बच्चों अगले कलास में अगला कोईशन तब तक के लिए बह आइम बदलता है तो नंबर पर संपर करो